हेलो एवरीवन, वेलकम करती हूँ एक नए ब्लॉग में, Preeti's good life blog में। तो आज हम अपने टॉप मॉडल वाशिंग मशीन को कैसे क्लीन करना है, ये बहुत सरल आइडिया है। तो आज इस वीडियो को हम शेयर करने वाले हैं, वीडियो को फुल वॉच करना। तो आज के इस वीडियो में वर्लपूल का टॉप मॉडल टब कैसे क्लीन करना है, जो बहुत आसान है। तो मैं जब नया नया ली थी ना, तो एक बार मैंने इसको क्लीन करवाया था और मैंने उनसे पूछा था कि इसको जब हमें घर पे करना होगा तो कैसे हम इसको क्लीन करेंगे। तो बस आज मैं वही आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो इसके जो ये साइड के जो रबड़ हैं, ये सब देखिए, अगर डेली जो हम कपड़े क्लीन करते हैं तो ये सब जो है गंदे हो जाते हैं, जो हमें बाहर से बिल्कुल नहीं दिखता, लेकिन जब इसको सफाई करो तो फिर एकदम पता चलता है कि बहुत सारी गंदगी निकलती है। और यही कारण होता है जो हमारे कपड़े मैले मैले साफ़ होते हैं। जब भी हम कपड़े साफ़ करते हैं ना, तो उसमें जब ड्रायर करते हैं तो उसमें बहुत सारे जो है डस्ट, गंदगी सब चिपक जाते हैं, तो फिर वो अच्छा नहीं लगता है। सबसे पहले मैं क्या करूँगी, ये ऊपर ऊपर का जो कॉर्नर है, जो रबड़ है, ये सारे मैं अच्छे से क्लीन कर दूँगी। जितना मेरा हाथ जहाँ तक पहुँचता है इसको मैं अच्छे से क्लीन कर दूँगी। और इसके जो ड्रम को साफ़ करना है ना, वो भी बहुत आसान है, तो आगे मैं वीडियो में दिखाऊँगी। तो देखिए, हमने यहाँ पे जो है ऊपर ऊपर के पोर्शन को साफ़ कर दिया है। तो ये जो टॉप मॉडल के जो वाशिंग मशीन होते हैं ना, थोड़ी सी बस मेहनत चाहिए होता है। जब भी आप कपड़े क्लीन करो तो इस तरह से एक सूखा वाइप कर दो, मतलब कपड़े से पोंछ दो, तो इससे आपकी जो है washing machine neat and clean बनी रहती। और सबसे अच्छी बात है कि हमें जो है किसी को बुलाना नहीं पड़ता धुलने के लिए, नहीं तो इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है। जब मैंने इसको धुलाया था ना तो वन थाउजेंड रुपीज़ के करीब लग गया था। तो बस जब एक बार मुझे आइडिया हो गया तो मैं अब ऐसे क्लीन कर लेती हूँ। तो चलिए चलते हैं। तो ये जो हमने लिया है सर्फ एक्सेल का, ये मैंने ऑनलाइन ब्लिंकिट से मंगाया था। और ये मशीन ड्रम डिश क्लियर टैबलेट है, तो इसमें आपको तीन बार जो है धुलने को मतलब मिलेगा। तो ये 120 ग्राम का है और इसमें छः टैबलेट होते हैं। और ये किसी भी वाशिंग मशीन में आप क्लीन कर सकते हो, जैसे कि एलजी का हुआ, वीडियोकॉन का हुआ, और बहुत सारे जो मतलब वाशिंग मशीन अलग-अलग कंपनी की आती है। तो ये जो है सर्फ एक्सेल का सबसे परफेक्ट होता है। और जब मैंने साफ़ करवाया था ना, तो मैंने इसी सर्फ एक्सेल से जो है मैंने करवाया था, मशीन ड्रम डिस्क्लेयर टैबलेट है ये, तो इसीलिए मैं ये मेरे लिए सबसे अच्छा है। तो इसमें जो छः टैबलेट है ना, ये तीन बार में आप इसको यूज कर सकते हो। और तीन से चार महीने के बीच में एक बार क्लीन करना ज़रूरी होता है, क्योंकि जब हम रेगुलर कपड़े धुलते हैं ना तो मशीन गंदा हो ही जाती है। तो देखिए, हमने इसको जो है दो ले लिए हैं, बाकी के हमने रख दिए हैं।
और सबसे ख़ास बात घर पे धुलने का ये होता है कि पैसे आपके बहुत ज़्यादा जो वेस्ट होते हैं वो पैसे वेस्ट नहीं होंगे और घर पे आप आसानी से धुल सकते हो। तो देखिए हमने दो टैबलेट्स ले लिए हैं, बहुत हार्ड होता है और बस मैं इसको टब में, ड्रम में मतलब डाल दूँगी इस तरह से, देख लीजिए जैसे आपको डालना है। और एक जो पाउडर फॉर्म में आता है वो भी सर्फ एक्सेल का मिल जाता है, बट हमने यही वाला मंगाया है। और उसके बाद अब क्या करेंगे, इसको जो है बंद कर देंगे और उसके बाद जो है मशीन को ऑन करेंगे, मतलब ढक्कन को बंद करके मशीन को ऑन कर देंगे।
तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है जैसे डेली का, हैवी का, delicate, white और stain wash, antibiotic, woolens, bed sheet, sari, rinse, dry, dry only, wash only, बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आप पी फाइव पे स्टेन वॉश पे जो है इसको ओके करना है। और यहाँ पे देखिए अपने आप ऑप्शन आ जाता है जितना पानी चाहिए होता है, तो यहाँ पे हमने ओके कर दिया है। और हॉट लेवल पे जो पानी का वो होता है वो उस पर आ जाएगा। तो बस आपको स्टेन वॉश करना है और उसके बाद जो है इसको ओके कर देना है। तो ये जो स्टेन वॉश देख रहे हो ना, ये मशीन धुलने के लिए सबसे परफेक्ट यही मतलब पी ए फाइव है। तो बस देखिए हमने यहाँ पे कर दिया है। अब ये जो आ, क्या बोलते हैं इसको, मतलब जो हार्ड वाटर वाश है, तो ये जो गंदगी को साफ़ कर करेगा। तो यहाँ पे हॉट का जो ऑप्शन बना है तो ये अपने आप ग्रीन हो जाता है जब स्टेन वॉश करेंगे। और जो वाटर लेवल है वो जो है लो रहेगा, लो मतलब जैसे आप स्टेन वॉश करेंगे तो वो लो हो जाएगा। बाकी आपको जब दोबारा धुलना होगा तो आप हाई पे करके इसको बहुत सारे पानी इकट्ठे करके धुल सकते हो। और यहाँ पे टाइमिंग देखिए ढाई घंटे का, यानी कि टू पॉइंट टू नाइन, तो ये जो है ढाई घंटे का है, ढाई घंटे का समय आपका लेगा। और उसके बाद ये आपके वॉशिंग वाशिंग मशीन जो है देखने लायक हो जाएगा। तो देखिए हमने एक घंटे मतलब इसको छोड़ दिया था, एक घंटे हो चुके हैं, अभी डेढ़ घंटे बाकी हैं। तो अभी पूरी तरह से पानी जो है गंदा नहीं हुआ है, आप लोग खुद ही देख लीजिए। अभी थोड़ा सा मतलब पानी साफ़ है। तो अभी डेढ़ घंटा है और पानी बहुत ज़्यादा हॉट हो चुका है, बहुत गर्म हो चुका है, ये छूने नहीं बन रहा है। और बस इसको हम मतलब बंद कर देंगे और फिर डेढ़ घंटा इसको और चलने देते हैं। तो बस जैसे जैसे ये चलेगा मशीन वैसे वैसे जितने हार्ड वाटर होते हैं सब चिपके रहते हैं वो सब अच्छे से साफ़ कर देगा।
तो देखिए हमने पानी को जो है ड्रेन कर दिया है। अभी जो ये थोड़ी बहुत जो गंदगी बची है ना, अब इसके में क्या करेंगे, नॉर्मल जो है इसको चला के और उसके बाद इसमें थोड़ा सा सर्फ डालेंगे। सर्फ डालने के बाद जो है फिर इसको हम वापस चला के उसके बाद साफ़ कर लेंगे। तो जो आप गंदगी देख रहे हो ना, अभी मेरा ज़्यादा गंदा नहीं हुआ था, बस आप लोगों को देखने के पर्पज़ से, मतलब वीडियो बनाने के पर्पज़ से मैंने किया था, क्योंकि अभी हमने दो महीना पहले साफ़ करवाया था। तो कम से कम अगर आप साफ़ करते हो तो तीन से चार महीने के बीच में एक बार ज़रूर साफ़ कर दीजिए। इससे आपके कपड़े जो है शाइनिंग बने रहेंगे, अच्छे से साफ़ होंगे। और आप लोग देख लीजिए मेरे टब को, इतना बढ़िया से ये क्लीन हो गया है। और ये जो <laughs> ब्लैक ब्लैक देख रहे हो ना, वो साइड का जो है वो परछाई है, वो दिख रहा है। तो आप लोग खुद ही देख लीजिए इतना बढ़िया से जब आपका वाशिंग मशीन अच्छे से साफ़ हो जाएगा तो कपड़े अपने आप जो है क्लीन साफ़ होंगे। तो ये प्रॉब्लम मेरे को जब आती थी ना, मुझे समझ में नहीं आता था। जब मैंने इसको बुला के करवाया तो फिर अब मैं खुद से ही करती हूँ। तो आप लोग कर सकते हो, बहुत इजी तरीका है और आसान है, आपके पैसे बच जाएंगे। तो ज़रूर इस तरह से आप अपने वाशिंग मशीन को साफ़ करना। अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना, शेयर करना ना भूलें।